इस वीडियो में हमने C part करना है 8 x 291 x 125 सबसे पहले 28 को 125 से multiply करेंगे क्योंकि पीछे यहाँ पर 5 है और 5 को जब हम 8 से multiply करते हैं तो हमारे पास 0 आता है unit place पे तो हम यहाँ पर 125 को multiply करेंगे 8 से then it will be 1000 into अग फिर हम multiply करेंगे तो हम इसके साथ multiply करेंगे तो इसके पीछे भी कितनी 0s आजाएंगे 3 0s तो 291,000 this is your answer I hope it will clear to you Thank you